Behind the change. Okay, वरना आप सीधा नया प्रोविजन पढ़ोगे आपको पता नहीं चलेगा ऐसा ऑड प्रोविजन क्यों है। Now sir this thing we need to remember. Yes sir, ये कैसे याद रखेंगे? एकदम सिंपल है। आई के सामने आई, सीजीएसटी के सामने सीजीएसटी और एसजीएसटी के सामने एसजीएसटी। यानी पहला जो बॉक्स है वो तो सिंपल है अपने आप, आईजीएसटी आई के सामने, उसके बाद बैलेंस बचा तो सी, उसके बाद बैलेंस बचा तो एस। फ्लो में याद रखना है। सी के सामने पहले सी, बैलेंस बचा तो आई, एस के सामने एस और बैलेंस बचा तो आई। सी और एस एक दूसरे के सामने सेट नहीं होते। ओके सर, इसे कैसे याद रखेंगे, ये थोड़ा सा ऑड है। देखो इतना तो कुछ ऑड नहीं है, लेकिन मान लो याद रखना हो तो एक मेथड है सिर्फ समझने के लिए। ऐसा मान लो कि ये जो आईजीएसटी है वो हस्बैंड है, आईजीएसटी है वो हस्बैंड है, सीजीएसटी जो है वो हस्बैंड की मदर है और एसजीएसटी जो है वो उसकी वाइफ है। ऐसा खाली समझने के लिए, कहीं पे लिखना मत। आईजीएसटी जो है वो कौन है? हस्बैंड। सीजीएसटी जो है वो कौन है? मदर, हस्बैंड की, यानी जो लड़का है उसकी मदर। और सीजीएसटी के बाद जो एसजीएसटी आता है, एसजीएसटी जो है वो है उसकी वाइफ। सर क्या होता है ऐसा याद रखने से, मैं समझाता हूँ। अगर हस्बैंड के पास पैसे हैं तो वो सबसे पहले किसके लिए यूज़ करेगा? तो कि सर खुद के लिए। उसकी सैलरी में से पहले वो उसका छोटा बड़ा खर्चा निकाल लेगा। उसके बाद फिर से उसके पास पैसे बचे तो सेकंड नंबर पे वो पैसे किसको देगा? उसकी मदर को देगा। That is CGST. CGST is mother. उसके बाद अगर उसके पास पैसे बचे तो वो उसकी वाइफ को देगा, एसजीएसटी को देगा। यानी मान लो आप सक्सेसफुल CA बन गए, आपका डेढ़ लाख सैलरी है, तो सबसे पहले आप उसमें से अपना खर्चा निकाल लोगे, फिर मम्मी को दोगे और फिर वाइफ को दोगे। We assume, okay, this is assumption only to remember. अगर मम्मी के पास पैसे होंगे तो मम्मी सबसे पहले क्या करेगी? मम्मी अपने लिए पहले पैसा रखेगी, तो सीजीएसटी पहले सीजीएसटी के सामने सेट होगा। और फिर मम्मी के पास पैसे बचे तो वो उसके बेटे को देगी, दैट इज आईजीएसटी। फिर उसके पास पैसे बचे होंगे तो भी वो उसकी बहू को नहीं देगी, यानी सीजीएसटी एसजीएसटी के सामने तो सेटअप होगा नहीं। सिमिलरली वाइफ के पास पैसे होंगे तो वाइफ पहले अपने लिए ही रखेंगी पैसे, खुद के लिए एसजीएसटी। फिर उसके पास पैसे होंगे तो वो उसके हस्बैंड को दे सकती है आईजीएसटी, लेकिन उसके पास पैसे होंगे वो कभी उसकी सास को नहीं देंगे। तो एसजीएसटी और सीजीएसटी एक दूसरे के सामने तो सेट होता ही नहीं।
Okay, so IGST is a golden, वो सबसे पहले अपने सामने सेट होगा, फिर बैलेंस बचेगा तो सी के सामने, फिर बैलेंस बचेगा तो एस के सामने। सी जो होगा वो पहले सी के सामने, फिर बैलेंस बचा तो आई के सामने, एस के सामने होगा ही नहीं। सेंट्रल और स्टेट की पहले भी नहीं बनती थी, पहले भी वैट और एक्साइज का सेट ऑफ नहीं मिलता था, अब भी सी और एस का एक दूसरे के सामने सेट ऑफ नहीं मिलता है। एस का सेट ऑफ होगा तो पहले एस के सामने, फिर बैलेंस बचा तो आई के सामने, सी के सामने नहीं मिलता है। So I hope now you can remember. See we have to find out some method how to remember, okay, nothing else. तो ये बेस है, इसमें छोटा सा चेंज है, अमेंडमेंट है, बट वो अभी मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि I want you remember this and let us finish chapter number 1. When we go to chapter number 6 which is specifically input tax credit, तब हम एग्जैक्ट सिनारियो पढ़ेंगे। अभी हम बुक के हिसाब से ही जाएंगे। I hope this is clear. Okay, I के सामने आई, फिर बैलेंस बचा तो सी, फिर बैलेंस बचा तो एस, सी के सामने सी, फिर बैलेंस बचा तो आई, और फिर कुछ भी नहीं, एस के सामने सेट ऑफ नहीं होगा। एस के सामने एस, फिर बैलेंस बचा तो आई, वो सी के सामने नहीं होगा। C and S is not getting set off. Now the level has been change as of now, amendment is there, छोटा बड़ा चेंज है कि आई के सामने आई करो, फिर सी और एस में से आपको जो करना है करो, ऐसे सब ऑप्शन है, बट वो ऑप्शन मैं अभी आपको एक्सप्लोर नहीं कर रहा हूँ because I don't want to confuse you. Okay, तो ये हो गया। अब हम सेट ऑफ की दुनिया में जाते हैं तो हमने क्या किया था ये सब में, इफ यू रिमेंबर, सी के सामने हमने सी को सेट किया और एस के सामने हमने एस को सेट किया क्योंकि हमारे पास आई नहीं था, और नेट अमाउंट पे किया 360। अब ध्यान से देखो, what is the amount received by government, amount received by government, government को किस तरह से पैसे मिलते हैं, जो कई बार आप लोग पूछते हो, तो मैं आपको गाइड कर देता हूं कैसे मिलेगा गवर्नमेंट को पैसे। यहाँ पे दो जगह पे गवर्नमेंट को पैसे मिलने वाले हैं, सीजीएसटी और SGST. Where how government is getting money, I am telling you. Number one, जो ए और बी का ट्रांजैक्शन हुआ था, first transaction was between A and B, उसमें बी ने ए को पैसे दिए थे और ए ने सरकार को 1800 1800 दिए थे। सो सबसे पहले when A and B transaction, A और बी का जो ट्रांजैक्शन हुआ था उसमें सरकार को कितने रुपए मिले थे, 1800 सीजीएसटी और 1800 एसजीएसटी, फर्स्ट ट्रांजैक्शन में ए और बी के बीच में। ओके डियर फ्रेंड्स, और दूसरा जब बी और सी के बीच में ट्रांजैक्शन हुआ, between B and C, B and C का जब ट्रांजैक्शन हुआ तो वो केस में क्या हुआ, हमने बी और सी के बीच में sales tax means GST on sales was 2160, 2160, फिर उसमें से जो TAX पे कर दिया था 1800, 1800 का हमने क्रेडिट लिया, सेल के सामने परचेस का क्रेडिट, और फिर नेट अमाउंट, जो नेट अमाउंट था वो हमने पे किया, यानी सेकेंड कैटेगरी में हमने सिर्फ 360, 360 गवर्नमेंट को पे किए।
सो टोटल गवर्नमेंट को पैसे तो उतने ही मिलेंगे, लेकिन दो पार्ट में मिलेंगे, 2160 एंड 2160। इस तरह से सरकार को पैसे मिलने वाले हैं। ओके, इस तरह से सरकार को पैसे मिलेंगे। तो ये ट्रांजैक्शन उन्होंने, मैंने इस तरह बॉक्स में दिया है बुक में, revenue shared between central and state, central government CGST 2160, A to B and B to C, and revenue between state government again A to B and B to C 2160, 2160। इस तरह से सरकार को इस तरह से पैसे मिलेंगे दो पार्ट में। फिर मैं ट्रांजैक्शन लेने वाला हूँ INTER स्टेट सप्लाई का। INTER स्टेट यानी एक स्टेट में से दूसरे स्टेट में। But I hope this is clear. इसमें अगर किसी को दो मिनट डाउट है तो let us take doubt, but stay restricted to the concept only. इसके रिलेटेड डाउट है तो ही बोलना, कुछ और मत पूछना अभी, क्योंकि अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बाकी है INTER स्टेट वाला, जो मैं आईजीएसटी में एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होंगे उसकी बात कर रहे हैं। Is it okay? So now we are taking next part, जिसमें हम लेंगे INTER स्टेट ट्रांजैक्शन। तो सबसे पहला ट्रांजैक्शन कैसा है? X of Gujarat to A of Gujarat. Same rate इसीलिए होता है क्योंकि गुड्स तो एक ही है ना। जैसे मान लो कि मैंने क्या खरीदा था 20,000 में टोस्टर, मैंने क्या खरीदा था चेयर, तो चेयर का रेट तो सेम ही रहता है, रेट वोंट चेंज। आईजीएसटी का सेट ऑफ अभी देखते हैं नेक्स्ट सम में। तीसरा IGST we are going to take it now. Okay, IGST I have not taken yet, अभी आईजीएसटी लेंगे सेकेंड पार्ट में, तब वो आपको प्रोविजन क्लियर होगा। बैलेंस बैलेंस देखेंगे अभी 2160 भरेंगे और फिर यूज 1800 क्रेडिट मिल जाएगा, फिर डायरेक्टली 360 पे करेंगे। Yes, Kartik will pay 360 only, B will pay only 360, B is going to pay 360 only. हाँ, बैलेंस बचेगा तो हम रखेंगे अपने पास, वो क्रेडिट होती है, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं। पैसे हैं अपने, गवर्नमेंट के पास पड़े रहेंगे, ऐसा हो सकता है। मान लो आपने गुड्स परचेज ही किया और सेल नहीं किया, आपने परचेज ही किया और सेल नहीं हुआ है, तो अपने ऑलरेडी गवर्नमेंट के पास बैलेंस पड़ा हुआ है, जब हमें सेट करना होगा तब बाद में सेट कर सकते हैं।
रीजन सीजीएसटी और एसजीएसटी का वो इसीलिए क्योंकि कई बार क्या होता है स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट अलग-अलग होती है, उनको एक दूसरे के सामने सेट ऑफ करना ही नहीं है। अगर करना होता तो हम ये सी और एस के कॉन्सेप्ट में ही नहीं जाते, हम आईजीएसटी सिंगल सीजीएसटी रखते, सी और एस का कॉन्सेप्ट ही नहीं रखते, क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स में क्या होता है झगड़ा बहुत होता है, तो they don't set off each other. नहीं होगी ए के पास क्रेडिट, हो सकता है, बट जनरली रॉ मटेरियल लिया होगा तब होगा। Sir if excess remains after setting CGST amount will be against IGST, यह आएगा Darshita, that question will be covered, IGST questions will be covered, don't worry. हो सकती है क्रेडिट, बट मैंने उसके एंगल से देखा नहीं, मैं सब एंगल से दिखाने जाऊंगा तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। अभी आप बी पे ध्यान रखो, अब मैं फोर लेयर लूंगा, अभी बी भी आएगा सी भी आएगा। ए के पास हो सकती है क्रेडिट, ऐसा नहीं है नहीं हो सकती, बट उसका एंगल नहीं देखा है मैंने। हम देखेंगे तो सेम कॉन्सेप्ट होगा, जो बी के लिए हुआ वही ए के लिए होगा। चलो आप सब ध्यान रखो। Now come back, interstate supply ले रहा हूं, सब ध्यान रखो dear students. Interstate supply I am taking, supply of service by X of Gujarat to A of Gujarat. Check carefully, Gujarat में एक्स में से उसने ए को दिया, A is also in Gujarat, X is also in Gujarat, some amount I have kept it same, so don't worry. 20,000 bill plus CGST plus SGST, 1800 1800, so same amount 23,600. A will pay to B, X will pay to government, C and S, CGST and SGST 1800 1800. ये पहला ट्रांजैक्शन है जहाँ पे गवर्नमेंट को पैसे मिलेंगे, ये सेम है, सिमिलर है। ओके, अब ध्यान से देखो, अब ट्रांजैक्शन में चेंज आ रहा है, ये पूरा सम खत्म होगा उसके बाद मेरे हिसाब से क्वेरी नहीं रहेगी, जो अभी आपके दिमाग में है वो नहीं रहेगी। पहले ध्यान से समझने की कोशिश करो। Part 2, supply of good service by A of Gujarat to B of Rajasthan. A of Gujarat to B of Rajasthan, state change हुआ, स्टेट चेंज हो रहा है, ध्यान से देखो। अब क्या होगा, A of Gujarat to B of Rajasthan, B of Rajasthan में गया गुड्स, ध्यान से सुनो। तो अब क्या हो रहा है, अगेन वी ऐड 20% मार्जिन तो हम ऐड कर ही रहे हैं, तो हमारा कॉस्ट ऑफ गुड्स क्या हो गया, ये 20 था उसकी जगह 24। But as state is changing it is not C G S T S G S T, it is I G S T. सब शांति से देखो, I G S T, I G S T कितना होगा, सेम रेट, क्योंकि प्रोडक्ट तो सेम है, पंखा है तो पंखा ही जा रहा है लास्ट मोमेंट तक, तो उस पर 18%, 4320, 28,320, 4320 Twenty eight three twenty is final price. अब क्या होगा, Rajasthan person will pay to A twenty eight thousand three twenty. अब देखो फिर से ऐसा मत पूछना सर एक्स का क्या होगा, सर बी का क्या होगा, जो होगा वो होगा, क्योंकि हम किसके एंगल से देखेंगे, जिसने परचेज सेल दोनों किया है। क्योंकि अगर आपको क्लैरिटी चाहिए ITC की, तो ITC का मतलब क्या है, जिसने परचेज भी किया है, जिसने सेल किया है, उसे ITC मिलता है। मैंने लास्ट लेक्चर में बोला था कि आप लोग स्टूडेंट हो, आप लोगों ने फीस में GST भरा है, आपने क्या कर लिया, कुछ नहीं, वो आपका कॉस्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आप परचेस करके सेल करते तो कोई मतलब है। इसलिए यहाँ पे हमेशा हम व्यू पॉइंट किसका देखते हैं, जो बीच में है, जिसने परचेस सेल दोनों किया है। So always remember I am taking view point of A this time. और आपको कंफ्यूजन ना हो इसीलिए मैं इसमें क्या करूँगा, ये बी से आगे भी मैं सेल करने वाला हूँ और फिर मैं बी का एंगल लूँगा, तो आपको पूरी चेन समझ में आएगी कि भाई ए एक्स टू ए में क्या हुआ, ए टू बी में क्या हुआ, बी टू सी में क्या हुआ, हम सब देखने वाले हैं। Okay, so you are not suppose to worry. खाली जो मैं लिख रहा हूँ उसमें कंफ्यूजन होता है तो बताओ, उसके अलावा आपके कंफ्यूजन सब रिजॉल्व कर लूँगा। अब यहाँ पे क्या हुआ, ए ने बाई किया था एक्स से और ए ने सेल किया है बी को। तो ए के एंगल से अगर हम देखते हैं with A angle, so A has done sales, that is your output tax, किसको किया है, बी को। तो वहाँ पे आपने आईजीएसटी पे किया है। कितना आईजीएसटी कलेक्ट किया था, फोर थ्री टू जीरो कलेक्ट किया था। So when you have sold to another state it is IGST. What is IGST? Four three two zero, ये पे करने का था। और आपने जो परचेज किया था, आपने जो परचेज किया था जिसमें हमने ITC that is input tax credit था, उसमें आपके पास दो TAX थे, एक तो सीजीएसटी क्रेडिट था एटीन हंड्रेड और एसजीएसटी क्रेडिट था एटीन हंड्रेड, दो ही था। ओके, सीजीएसटी का क्रेडिट था और एसजीएसटी का क्रेडिट था, ये दो हमने परचेस करते वक्त पे किया था एक्स को। अब आप ध्यान से देखो, मैंने जो आपको ऊपर कॉन्सेप्ट समझाया, जिसको नहीं समझ में आया था एक बार फिर से समझाता हूँ कि अगर आपको आईजीएसटी का पेमेंट करने का हुआ तो आईजीएसटी का पेमेंट करने के लिए सबसे पहले आपके पास आईजीएसटी होना चाहिए, है तो उसको पहले सेट करो। सर नहीं है, कोई बात नहीं, आपके पास सीजीएसटी का बैलेंस है, सीजीएसटी सेट करो, एसजीएसटी का बैलेंस है, एसजीएसटी सेट करो। ओके, तो आईजीएसटी पे करने के लिए आप आईजीएसटी यूज कर सकते हो, नहीं है तो सी कर सकते हो, नहीं है तो एस कर सकते हो। तो अब क्या होगा, ध्यान से देखो, हमें पे करना है आईजीएसटी, हमें पे करना है आईजीएसटी, लेकिन मेरे पास आईजीएसटी का बैलेंस नहीं था क्योंकि मेरा परचेज लोकल था और मेरा सेल अनदर स्टेट में था। ये सब प्रोबेबिलिटी हो ही सकती है, ऐसा तो है नहीं नहीं हो सकती, इट कैन ऑलवेज हैपन। तो in this scenario what will happen, सबसे पहला प्रेफरेंस किसको चला जाएगा, सीजीएसटी को।
यानी मुझे पे करना था 4320, लेकिन मेरे पास आईजीएसटी का बैलेंस नहीं था, तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि मेरे पास आईजीएसटी का बैलेंस था नहीं था, तो मैं नील लिख रहा हूँ। ये मेरा फर्स्ट रैंक था। Okay, it is first priority. Second priority मेरी क्या होगी, सीजीएसटी। सीजीएसटी का मेरे पास बैलेंस था, हाँ सर बैलेंस था 1800, वो माइनस करूँगा। उसके बाद सर क्यों उसके बाद, क्योंकि अभी भी पैसे मुझे ज़्यादा देने हैं, 4320 रुपीज़ देने हैं, अभी मैंने 1800 सेट किया। तीसरे नंबर पे मैं क्या सेट करूँगा, एसजीएसटी। एसजीएसटी भी मेरे पास बैलेंस कितना था सर, सिर्फ 1800। ओके, उसके बाद भी मेरे पास पैसे भरने के आएंगे। So can you tell me what is the difference 4320 minus 1800 and 1800? Okay, 4320 minus 1800 minus 1800, 720। तो ये 720 मुझे नेट पेएबल आएंगे। लेकिन सुनो, बहुत ध्यान से सुनो, ये नेट पेएबल है वो कौन सा TAX है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो मेरा पेएबल क्या था, आईजीएसटी। मेरा पेएबल क्या था, आईजीएसटी। This was payable. उसमें से मैंने सेट क्या किया, सी। सेट क्या किया मैंने, एस। लेकिन अभी भी 720 पेएबल है। लेकिन ये क्या है पेएबल, ये पेएबल जो है ना वो आईजीएसटी पेएबल है, क्योंकि मेरी लायबिलिटी आईजीएसटी की थी। It is not C और S payable, it is IGST payable. Second transaction IGST payable, this is B. तो मैंने ये ट्रांजैक्शन कैसा समझाया, ए ने खरीदा है लोकल, लोकल हम खरीदेंगे विद इन स्टेट, तो हम क्या करेंगे, सी एन एस का पेमेंट करेंगे। तो सी एन एस का पेमेंट क्या होगा, 1800 1800। वेयर ये परचेस करके मैंने दूसरे स्टेट में राजस्थान में गुड्स बेच दिए 20% मार्जिन के साथ, तो बेच सकते हैं। तो 24,000 में मुझे आईजीएसटी लगेगा, और अगर मुझे आईजीएसटी लगेगा so what will happen in that case, 4320 पे करने का आएगा। सेट ऑफ करने के लिए मेरे पास आईजीएसटी है सर, नहीं है, कोई बात नहीं, सीजीएसटी है कर लो सेट ऑफ, एसजीएसटी है कर लो सेट ऑफ। सर सब सेट ऑफ कर लिया, उसके बाद भी पे करने का आया, सर क्या पे करने का आया, IGST. So that will be covered over here in B. Okay, अब मैं तीसरा ट्रांजैक्शन ले रहा हूँ, डोंट गेट कंफ्यूज्ड। अब मैं तीसरा ट्रांजैक्शन ले रहा हूँ, अभी तक खत्म नहीं हुआ। तीसरे ट्रांजैक्शन में क्या हो रहा है, ध्यान से देखो। देखो यहाँ पे बोला कि IGST payable to central government, that is 720। उसके बाद बी ऑफ राजस्थान जो है वो सी ऑफ राजस्थान में बेच रहा है। बी ऑफ राजस्थान जो है वो सी ऑफ राजस्थान में बेच रहा है गुड्स। ओके, 20% मार्जिन के साथ, 20% मार्जिन के साथ। तो दोनों राजस्थान के हो गए।